Hello everyone and welcome to all the Jammin Kishmi students in your own YouTube channel for Evening Current Affair MCQ's Lecture Series जी हाँ आप लोग सोच रहा होगे कि morning में already Current Affair का lecture हो चुका है तो अब क्या है जी guys अब मैं आपको बताना चाता हूँ कि evening time पे अब हम लेके आए हैं Current Affair MCQ's Lecture Series Morning में हम लोग जो discuss करेंगे वो detail में discuss करेंगे और evening time में हम Current Affair के important MCQ's को discuss करेंगे मतलब जितने भी एक दिन में जो important Current Affair के questions निकल करेंगे वो हम discuss करेंगे ताकि आपके जो भी साथ साथ में Current Affair के जो portion है वो cover up होता जाए So before starting I just want to take you a little bit time for discussing about some important points that why I started this lecture series, this Current Affair lecture series for all of you guys देखें main चीज अगर मैं बात करूं तो Current Affair is very important section for all the competitive exam and along with it it's very much beneficial and you can say it's a game changing section क्योंकि Current Affair maximum बच्चे जो है वो क्यूट कर देते हैं क्योंकि it's a vast subject I know and even मैंने बहुत बार खुद भी मैंने बहुत सारे candidates को बोलाई कि यह बहुत vast है और इसको आप हो सके तो last में करना लेकिन मुझे ऐसा लगा कि Current Affair portion जो है अगर यह vast है तो इसको कुछ करने का तरीका डोनना चाहिए और ताकि बच्चे जितने भी prepare कर रहे हैं different compared exam उनको help provide हो सके so guys यह जो lecture series में लेके आया हूँ यह सिर्फ और सिर्फ उसी need को fill करने के लेके आया हूँ और मैं आपको बता दूँ कि हमारा यह जो YouTube channel है यह सिर्फ और सिर्फ J&K students के लिए है और मेरा जितना भी काम होगा वो सारे का सारा JKSSB exam के लिए होगा मतलब जमुएन किश्मीर में जितने भी competitive exams हैं उसके लिए यह YouTube channel पूरे का पूरा dedicate किया हुआ है और मैं एक चीज की surety आप सब को देना चाहता हूँ कि अब जितने भी candidates हैं who are preparing for JKSSB exam or maybe for any other competitive exam उन सभी candidates को कोई भी problem नहीं होने वाली है current affair से यह मेरा आप सबसे वादा है लेकिन in return मतलब बदले में मुझे आपसे क्या चाहिए मैं क्या चाहता हूँ आप लोगों से मैं सिर्फ चाहता हूँ कि आप लोग मुझे sport करें that's all और मतलब मैं कोई अब सब को मैं सिर्फ in return सिर्फ sport चाहता हूं कि मैं जो भी provide करूं आप लोग उसे देखो आप अपने friends के साथ share करो social media पे share करो facebook पे share करो whatsapp पे share करो और जितने भी friends हैं आप उन सब को ले के आओ ताकि यह जो benefit जो मैं आपको देना चाहता हूं यह सब तक पहुंचे अब sport आप किस तरह से मु लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ है अदर्वाइस जे के सब्सक्राइब करके हमारा यूजर नेम है अब प्लीज इसको जाके follow जरूर करें because it's very important यहां पर हर तरह की जो नोटिफिकेशन वो डालते रहते हैं नेक्स जो है वो आप लोग हमारा fb messenger group जो है वो जोईन कर सकते हैं इसका link भी मैं description में दे दूँगा और क्योंकि अब fb messenger group में क्या होगा कि हम कोई भी update जो डालेंगे वो सारे के सारे जो updates हैं वो आपको direct हम message के थूरू provide कर देंगे और उसके बाद आप हमें telegram पे भी जो कर सकते हो इन दोनों तीनों जो social media platform है हमारे इन तीनों के आपको नीचे description में link मिल रहेंगे और ये एक तरह की एक पहल है एक शुरुवात है उन सभी candidates के लिए उन सभी जमन किश्मीर students के लिए जो सफर करते है current affair को लेके इन different jksb exam हो चाहे jkbos exam हो चाहे jdjun assistant exam हो because most of the students they cute current affair section for their completed exam because it's very vast but believe me अब इस चीज़ को इतना simplify कर दूँगा कि आप लोग खुद फील करोगे कि current affair से कोई भी मतलब subject current affair सबसे असान subject है right और इसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूँ एक छोटी सी short description में बता दूँ कि जितने भी candidates जो मुझे देख रहे हैं इस video में जो सुन question कर रहे हैं so guys आप सबके लिए हम लेकर आया है two most important a books first current affair and second है model test paper की so वह सभी candidates जो जेके बहुत junior assistant exam की preparation कर रहे हैं guys मैं आपको बता दूँ यह दोनों books आपके लिए बहुत important है क्यूंकि एक में हमने पूरा January से लेके जून तक का पूरा six month का current affair जो है वो compile करके book में डाला ह और दूसरी जो book है जिसमें हम 10 model test paper provide कर रहे हैं इसमें आपको पूरे exact जैसे exam में questions होते हैं same ऐसे ही आपको जो questions है वो देखने को मिलेंगे और it's very important for practicing यह practice purpose है बहुत जादा important है और इन दोनों की जो cost है वो 225 rupees है combine इसके pricing के मैं बाद करूँ अगर अलग अलग देखोगे तो इसका total 350 बनता है लेकिन अभी हम 225 rupees में यह दोनों books जो है वो provide कर रहे है इन दोनों book को buy करने का जो link है वो description में दिया हूँ आप simple वहाँ जाके buy कर सकते हो guys and अब main चीज मैं बताऊं तो अगर आप JK Bose का online course join करना चाहते है तो आप वो भी कर सकते हो course join करने के लिए आप आपको 699 rupees पे करने है और joining के लिए करना क्या है यह जो आप number देख रहे हो 7006332724 आप इस number पर मुझे वाटसाप मेसेज या contact कर सकते हो आपको सारी information provide कर देए तो finally शुरू करते है हम आज का हमारा lecture और आज के lecture में हम लोग जिन mcqs के बारे में पढ़ेंगे जिन current affair mcqs के बारे में पढ़ेंगे वो सारे के सारे वेस्ट हैं budget के ओपर budget 2019-20 का जो अभी रिसली हुआ है यह सारे के सारे mcqs उसी budget के ओपर वेस्ट रहेंगे तो चलिए चलते हैं आज के अपने पहले question की तरफ और first question में कहा गया है कि what is the name of new water conservation scheme announced by finance minister निमला सिता रमान डूरिंग व 2019 की जो अभी budget speech रही है उसमें किस कौन सी new water conservation scheme के बारे में announce किया गया है finance minister अद्वारा तो इसका जो answer है वो है जल जीवन mission ठीक है यह जो option that's the right answer for this question तो next question के अगर हम बात करें तो next question में mcqs में कहता है कि name of education body announced by नेमला सिता रमान तो प्रमोट रिसर्च इन इंडिया मतलब कि वो कौन सी education body है जिसको announce किया गया है नेमल सिता नेमला सिता रमान द्वारा तो प्रमोट रिसर्च इन इंडिया okay and the answer is national research education okay so next mcqs के अगर हम बात करें next question के अगर हम बात करें तो next question में आता है कि union government has proposed to make to make which two identity card interchangeable मतलब कौन से वो दो identity card interchangeable जो है union government ने प्रपोस किया है so that is pan and aadhar these two identity cards जो है that has proposed by the union government for interchangeable okay so next जो हमारा question है next mcqs जो है वो है कि how much amount is allocated in the union budget to the 90 to boost credit in public sector bank public sector bank को boost करने लिए 2019 के union budget में कितना amount जो है वो दिया गया है तो इसका जो answer है 70,000 क्रोर okay तो c option is the right answer this question next कि अगर next mcqs की में बारे में बात करूं तो next mcqs में है 5th mcqs में कि union budget 2019 का जो target है target target which amount amount to the investment of cpses including air India so how much amount is that तो वो जो amount है वो है 1,5,000 क्रोर okay next questions की अगर हम बात करें next multiple choice question की बात करें तो उसमें कहा गया है कि union minister ने प्रिपोस किया modernization दो हजार मतलब 2019 में उन्होंने किस चीज में किस सेक्टर में उन्होंने modernize करने का फैसल है ताकि लोगों की जो सुविदाएं है to enable ease of living मतलब उनका जो रहन सहन में उसमें थोड़ा सा रहन सहन नहीं मतलब यह अब as a country अगर हम home लेके चलें तो मतलब इनका कहने का यह है कि किस सेक्टर में उन्होंने modernization किया ताकि लोगों को help हो सके और ज्यादा facilities जो है वो प्रवाइड की जा सके तो वो सेक्टर है आपका railway station ठीक है next 7th mcqs में अगर हम देखें तो इसमें कहा गया कि an enklopedia जो है is being developed on which of the following freedom fighter so that is Mahatma Gandhi right next question में अगर हम move on करें तो next question में कहा गया है कि name the Jojana that has been proposed by the union government for the fisheries sector fisheries sector के लिए कौन सी scheme को union government ने प्रपोस किया है so that is प्रदान मंत्री मत्सया संपदा जोजना okay so B is the right answer for this question next question की अगर मैं बात करूं तो next question में कहता है कि जो budget है 2009 का उसमें उन्होंने tax rate को कम किया है कर उन companies के लिए जिनका monthly sorry annually turnover 400 crore है तो अब यह जो companies है यह कितना इनको पे करने की जरूरत है तो अब 25% जो है वो यह लोग tax जो है वो पे करेंगे next question के अगर मैं बात करूं तो next question में कहता है कि which for which sector a new tv channel would be launched as announced in budget 2019 2019 के budget में किस tv channel की launching के बारे में announce किया गया है बतब किस sector के लिए किस sector के लिए new channel जो है वो launch किया जाएगा and that is for startups बतब startups के लिए startup sectors के लिए Indian government ने union government ने new tv channel launch करने का announcement किया है ताकि वो सारे new entrepreneur which is interested in creating their own startup venture तो उन लोगों को help मिल सके उन सभी पुराने खिलाडियों से जो अल्रेडी बहुत लंपे टाइम से अपने बिजनस में काम कर रहे हैं ओके तो यह थी वो सारे के सारे important mcqs that is based on budget 2019-2020 और इन सभी की जो mcqs मैंने इनका जो pdf है वो मैं provide कर दूँगा आपको निचे description में इसका link पड़ा हुआ है और आप वहां से download कर सकते हैं so thank you so much आज के first lecture के लिए and i hope आपको मज़ा आया होगा and don't be get bored by my lecture यार मतलब मुझे I just need your 10 minute and उस 10 minute में definitely I will try to give more value as never you expect ever okay so आज के लिए इतना है see you in the next video tomorrow with another current of your lecture thank you so much